36 गर सिंधी स्थाहित अकादमी के द्वारा प्रतम सांस्कृतिक अकारेकरम का आयुजर्ण श्री जुलेलाल मंदिल सभागार तिल्दा में आयुजित क्या गया जिसका नाम था सिंधियत की जोद बता दे कि इसकारेकरम की मुख्य अधी थी वरोद्रा गुजरास से आई संत शेहरावाली थी नुईकारेकरम की शुरत भगवान जुलेलाल जी के फोटो पर माला अरपन कर दिप प्रज्रित करके की गई बताते उचले कि अकाद्मी के अध्यचर सदस्यों के द्वारा सत जी का फूलों की माला पहना कर शौल होडा कर शुरिफल दे कर स्वागत और समान किया गया वहीं शेहरावाली जी ने अपने अमृत वजन से कहा कि बड़ी खुशी की बात है कि 36 गर सिंदी साहित अकाद्मी के द्वारा आज कर जो आयोजिन किया गया है जिसका नाम सिंदियत की जोध है जोध हर शहर में हर गाउं में हर नगर में हर घर में जलने चाहिए जिससे हमारे समाज की सांस्कृतिक भांसा को बढ़ावा मिले आज की युवा पिड़ी अपनी संस्कृतिक भांसा को समझ सके और उसे आगे बढ़ाए किसी भी समाज की पहचान और सक्ति उसकी भांसा संस्कृति होती है इसी कारे के लिए अकाद्मी को बहुत बहुत बढ़ाईवा शुपकामना है जिए थी भी हुने थो रात थिये थी भाव ए दुनिया वारो गदो गदो है दुनिया वारो संदुजी अमर कहानिया सिंदुजी मेहमान आहमान वेदन भी वाखानिया